So hello everyone, this is Ankit, welcome back to our channel. जिस वीडियो का आप सभी को वेट था वो वीडियो आ चुका है। बहुत सारे कमेंट्स हैं आप सभी के, इसलिए वीडियो बना रहा हूँ। अब अगर वीडियो बना रहा हूँ तो फिर कंप्लीट जानकारी आपके सामने लेके आया हूँ, शुरू से लेके लास्ट तक आपका पूरा। आप इस वीडियो में ये जानने आओ कि आपका जो स्टेट का कट ऑफ है, एडमिट कार्ड का जो कट ऑफ परसेंटेज वो कितना जा सकता है, मैं आपको बताऊँगा। बस आप वीडियो पे बने रहिएगा। चैनल पे अगर आप न्यू आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन पे चेक करिए, हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है। तो अगर आप Agniveer MR की तैयारी कर रहे हो तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। सबसे पहले आप कुछ डेटा समझ लीजिए। आपका जो वैकेंसी है Agniveer MR के लिए, जो टोटल वैकेंसी यहाँ पे 200 निकाली गई है, जिसमें जो 40 वैकेंसी यहाँ पे फीमेल के लिए है, तो 160 वैकेंसी यहाँ पे मेल के लिए। टोटल यहाँ पे 200 वैकेंसी है मान के, ये आपका डेटा है। अब 200 वैकेंसी के लिए यहाँ पे फॉर्म कितने भरे गए हैं आप ये देख सकते हो। क्लियर ये डेटा ऑफिशियल डेटा है। 5 लाख से भी ज़्यादा फॉर्म भरे गए इन 200 वैकेंसीज़ के लिए। अब सिलेक्शन प्रोसीजर समझते हैं कि इन 5 लाख में से कितने लोगों का एडमिट कार्ड आएगा, क्योंकि सभी का एडमिट कार्ड आने वाला है नहीं, ऑनलाइन एग्जाम होगा नहीं कि सभी का एडमिट कार्ड आएगा और सभी लोग एग्जाम में बैठेंगे, नहीं। Short listing candidates, short listing of candidates would be based on aggregate percentage obtained in qualifying examination tenth. So tenth में आपका टेंथ पास हो आप, तो उसी के जो एग्रीगेट परसेंटेज है उसके बेस पे जो कैंडिडेट है वो शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे। अब कितने किए जाएंगे 5 लाख में से, वो भी आप समझिए। यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर में येलो में लिखा देखिए, short listing for Agniveer MR male and female will be carried out state wise in a ratio of 4 times the vacancy. कितने टाइम? 4 टाइम। मतलब जो आपकी वैकेंसी है उसको स्टेट वाइज डिवाइड किया जाएगा। मान लेते हैं आपके स्टेट में 10 वैकेंसी है, तो यहाँ पे उसका 4 टाइम कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा, मतलब जस्ट 40 कैंडिडेट्स को यहाँ पे बुलाया जाएगा। तो आपके स्टेट में अगर 10 वैकेंसी है तो वो 40 जो कैंडिडेट्स होंगे टॉप के 40 होंगे, जिनके टेंथ में सबसे ज़्यादा मार्क्स होंगे वही का। अगर आपके स्टेट में 5 वैकेंसीज़ हैं तो यहाँ पे 20 कैंडिडेट्स को यहाँ पे बुलाया जाएगा, और वो 20 कैंडिडेट्स उस स्टेट के टॉप के 20 होंगे जिन्होंने अप्लाई किया है, जिनके सबसे ज़्यादा परसेंटेज हैं। टोटल जो वैकेंसी है यहाँ पे 200 है, तो 4 गुना यहाँ पे कितना हो गया, 800 कैंडिडेट्स। ऑल इंडिया यहाँ पे केवल 800 कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। कितने में से? 5 लाख से भी अधिक फॉर्म भरे गए, उनमें से सिर्फ 800 कैंडिडेट्स को यहाँ पे बुलाया जाएगा। चीज़ें आपके सामने क्लियर हैं। मैं डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ आपको, मैं आपको फैक्ट्स बता रहा हूँ कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो कितने परसेंट पे आ सकता है। मुझे पता है ये वीडियो 100%, 99, 95% वाला बच्चा ये वीडियो देख ही नहीं रहा है। ये वीडियो वो बच्चा देख रहा है जिसका 70% है, 75% है, 80% है, वो उम्मीद लगाए बैठा कि शायद उसका एडमिट कार्ड आ जाएगा, तैयारी कर रहा है। तो भाई आप तैयारी करते रहिए, आप आज आपका आज डिसाइड करेगा आपका कल कैसा होगा। तो आप अपनी तैयारी करते रहिए, एडमिट कार्ड आएगा नहीं आएगा वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। अब आपके सामने कुछ डेटा है वो आप समझिए। ये पिछला एग्ज़ाम है, दस दो हज़ार इक्कीस बैच Navy MR का। रिसीप्ट ऑफ एप्लीकेशन ग्रीन है, शॉर्ट लिस्टिंग यहाँ पे रेड है। क्यों? स्टेटस लिखा not short listed due to short listing cut off. तो ये पंजाब का डैशबोर्ड है, पंजाब के कैंडिडेट का, और उसकी जो कट ऑफ गई है यहाँ पे कितनी गई देख सकते हो, ninety four point nine two percent cut off गई है आपकी पंजाब की पिछली बार। ये कट ऑफ है आपके रिटन एग्जाम के लिए, शॉर्ट लिस्टिंग के लिए। तो अब आप समझदार हो कितनी जा सकती है, आप एक दो परसेंट इधर उधर करके मान के चलो, लगभग इतनी ही आपकी पंजाब की जाएगी। मैं डीमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, जो चीज़ें मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ। अगला देख लीजिए, <clears throat> ये भी आपका दस दो हज़ार इक्कीस बैच का है, Navy MR का। Receipt of application, online application green है, उसके बाद शॉर्ट लिस्टिंग आपका रेड है। और ये है आपका गुजरात का। गुजरात की जो कट ऑफ गई थी शॉर्ट लिस्टिंग के लिए वो गई थी आपकी 81.4%। तो अब इसी के आसपास मान के चलो आपके गुजरात की इस बार भी रहने वाली है। अगला देख लीजिए यहाँ पे, ये भी आपका Navy MR दस दो हज़ार इक्कीस बैच का है। रिसीप्ट ऑफ एप्लीकेशन ग्रीन और शॉर्ट लिस्टिंग रेड। क्यों? क्योंकि not short listed due to short listing cut off. कितनी गई यहाँ पे? Cut off score for written exam for domicile of Karnataka. तो कर्नाटक की जो परसेंटेज कट ऑफ गई थी एडमिट कार्ड की वो देख लीजिए, ninety two point nine six percent गई थी भाई। इस बार की कितनी जा सकती है? लगभग आप यही मान के चलो, एक नंबर आप ज़्यादा ही कर सकते हो, कम का तो बिल्कुल मत सोचना। आगे देख लीजिए, दस दो हज़ार इक्कीस बैच, ये भी आपका रिसिप्ट ऑफ एप्लीकेशन ग्रीन और शॉर्ट लिस्टिंग आपका रेड। किस स्टेट का? हरियाणा का है। Not short listed due to short listing cut off. Haryana का ये बच्चा है, इसका जितना भी आपका वो रहा होगा नंबर, इसका शॉर्ट लिस्टिंग नहीं हुआ क्योंकि यहाँ की जो कट ऑफ है वो आपकी हंड्रेड परसेंट गई है। मतलब पूरे पूरे नंबर चाहिए आपके टेंथ में होने चाहिए। मतलब जिसके हंड्रेड परसेंट है वो मुझे ये नहीं समझ आ रहा है कि वो एम आर में सेफ का या फिर स्टेवार्ड या फिर साफ़ सफाई का काम करने क्यों जा रहे हैं। कुछ फेक फॉर्म भी भरे जाते हैं, फेक मार्कशीट बनाई जाती है हंड्रेड परसेंट वाली, हाँ बनाई जाती है, यकीन मानो। तो ये हरियाणा का देख लिया। आगे देखिए, दस दो हज़ार इक्कीस batch, receipt of of online application green और शॉर्ट लिस्टिंग आपका रेड। ये कहाँ का? उत्तर प्रदेश का है। देख लो उत्तर प्रदेश वालों भाई, नाइन्टी फाइव परसेंट गई थी आपकी। अब इस बार की कितनी जा सकती है? आप समझ रहे हो कि आपको पता है कि लगभग इतनी जाएगी, फिर मेरे मुंह से सुनना चाहते हो तो आप यही मान के चलो लगभग इतनी ही, एक दो नंबर आगे पीछे आप कर सकते हो। तो अगर आपके नाइन्टी प्लस हैं उत्तर प्रदेश से तो आप मान के चलो आपका एडमिट कार्ड आने का कुछ चांसेस हैं।
आगे देख लीजिए, क्योंकि वैकेंसी ही नहीं है, 200 वैकेंसी है टोटल आपकी। दस दो हज़ार इक्कीस batch, receipt of online application green और शॉर्ट लिस्टिंग रेड उत्तराखंड। अब उत्तराखंड की जो कट ऑफ गई थी वो कितनी गई थी, 95% गई थी। 95% ये कट ऑफ गई थी उत्तराखंड की। तो इस बार भी आप आइडिया लगा लो, लगभग यही मैं वही बता रहा हूँ, एक दो नंबर आप इधर उधर मान सकते हो, बाकी वही मान के चलो कि उतनी ही कट ऑफ आपकी जाएगी, ज़्यादा ही जा सकती, कम नहीं जाएगी। आगे देखिए, receipt of online application short listing red है राजस्थान। राजस्थान की भी कट ऑफ कितनी गई यहाँ पे, 95% कट ऑफ गई थी। तो इस बार की भी आप यही मान के चलो। आगे देखिए, दस दो हज़ार इक्कीस online short listing red, not short listed, क्योंकि झारखंड की जो कट ऑफ गई वो 95 गई। तो झारखंड की इस बार की भी कट ऑफ आपकी लगभग आप इतनी मान के चल सकते हो। आगे देख लीजिए, ये कहाँ की है, शॉर्ट लिस्ट नहीं हुए थे, ये मध्य प्रदेश का। मध्य प्रदेश की कितनी गई थी, 95% गई थी। इस बार की भी आप लगभग इतनी मान के चलो, अगर आपके 90 प्लस हैं तो आप उम्मीद रखो कि आपका एडमिट कार्ड आ जाए। दस दो हज़ार इक्कीस बैच, not short listed Bihar. देख लीजिए बिहार के कैंडिडेट्स 96% गई थी भाई आपकी, 96% अगर हैं तभी एडमिट कार्ड आया था बिहार वालों का। तो 90 प्लस हैं तो उम्मीद रखिए भाई, बाकी मुझे नहीं लगता। आगे देख लीजिए, दस दो हज़ार इक्कीस not short listed Jammu and Kashmir ninety one point nine, ninety one point six percent ये गई थी। तो लगभग 85 प्लस है तो उम्मीद, उम्मीद रखिए आप इस बार। अगला देख लीजिए यहाँ पे not short listed Chhattisgarh की जो कट ऑफ है 89.33% गई थी। तो 85 या फिर 80 प्लस है तो उम्मीद रखिए, बाकी उसके नीचे कुछ नहीं होगा। आगे देखिए, दस दो हज़ार इक्कीस not short listed ninety two cut off गई थी महाराष्ट्र की, 92%। तो इस बार का भी यही आइडिया रखिए आप, 85 प्लस है आपका तो आप उम्मीद रखिए, बाकी 90 के ऊपर ही जाने वाली है, देख लेना। आगे देखिए, दस दो हज़ार इक्कीस not short listed Telangana, क्योंकि तेलंगाना की, राजस्थान की ये जो cut off short listing percentage है वो 100% गई है। अगर आपके 100% है उनका ही एडमिट कार्ड आया होगा। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे जिनका 100% होगा उन्होंने अप्लाई किया है तभी 100% ये कट ऑफ गई है। अगर अप्लाई नहीं किया होता तो नहीं जाती। तो 100% गई थी। तो इस बार अगर 100% वालों ने नहीं अप्लाई किया होगा तो आप कम मान के चलो, तो 90 प्लस आप आइडिया लेके चलो कि 90 प्लस अगर आपके हैं तो चांसेस हैं।
आगे देख लीजिए यहाँ पे दस दो हज़ार इक्कीस not short listed Delhi की ninety one point eight, ninety one point eight गई थी यहाँ पे। तो इस बार की भी आप एट्टी फाइव प्लस मान के चलो। मैं बहुत सही बता रहा हूँ आपको पाँच नंबर, बाकी ये देख लेना आप नाइन्टी प्लस ही जाएगी, तो ना एट्टी फाइव प्लस है तो आप उम्मीद रखो भाई। आगे देख लीजिए दस दो हज़ार इक्कीस short list not short listed Maharashtra की, महाराष्ट्र की कट ऑफ कितनी गई थी? नाइन्टी टू परसेंट। अगर आपके टेंथ में एट्टी फाइव प्लस हैं, आपने अप्लाई किया है, तो आप उम्मीद रखिए कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो आ सकता है। आगे देख लीजिए दस दो हज़ार इक्कीस not short listed Maharashtra ninety two, I think अभी बता दिया। हाँ आगे देख लीजिए, हाँ बस ख़त्म, इतना ही था। तो ऑलमोस्ट सत्रह से अठारह राज्यों की कट ऑफ मैंने आपको बता दी है पिछली वाली। अब उसके हिसाब से मैंने ये भी बता दिया कि इस बार कितनी जा सकती है। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप अपनी तैयारी नहीं रोकिएगा, आप तैयारी करते रहिएगा। अब आप सोचोगे एडमिट कार्ड नहीं आएगा, तैयारी का क्या मतलब है? तैयारी करते रहिए भाई, कभी ना कभी वो काम आएगा। अभी आप अगर तैयारी बंद करके कुछ फालतू काम करने लगोगे उससे बेटर है आप पढ़ते रहिए, कुछ ना कुछ तैयारी करते रहिए। मैंने आपको परसेंटेज बता दी है, लगभग इतना है, तो आप मान के चलो आपका एडमिट कार्ड आएगा, वरना एडमिट कार्ड सिंपल सी बात है नहीं आएगा। पाँच लाख फॉर्म भरे गए हैं, दो सौ वैकेंसीज़ हैं और आठ सौ एडमिट कार्ड ही जारी किए जाएंगे। इन पाँच लाख में आठ सौ वही होंगे जो अपने राज्य के टॉप टेंथ में टॉपर होंगे। सिंपल समझा दिया। कोई और क्वेश्चन बचा है पूछ लेना। बाकी Agniveer MR की तैयारी स्टार्ट कर दी है, सिलेबस, सैम्पल पेपर सब कुछ करवा दिया है। डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे जरूर ज्वाइन करना। मिलते हैं इस वीडियो में, बाय।